अपने आत्म बल और आत्म विश्वास से वंचित हो गए हो हनुमाल परन्तु मैं तुम्हें अपनी आंत्रिक शक्ति जागरित करना सिखाऊंगा ये कौन से शक्ति है जिसके चर्चा आप कर रहे हैं बोले बाबा वो शक्ति पुत्र जिसका परिचे मनुष्य को योग की साथना और उसमें दक्षिता प्राप्त करने से होता है जो शक्ति सोयम तुमसे उत्पन होकर तुम्हें सम्पूर्ण और शशक बनाती है जिससे तुम अपने जन्म का प्रयोजन सिद कर पाओगे हनुमान को ये विशेश शक्ति कैसे प्राप्त होगी बोले बाबा पुत्र उसके लिए तुम्हें योग की पांचो विधाओं अर्थात ध्यान ग्यान हट कर्म एवं राज योग में प्रवीन बनना होगा मैं स्वयम तुम्हें ग्यान और हटियों के शिक्षा दूंगा स्वयम देव अधी देव महादेव अनुमान के गुरू बनेंगे यह तो हनुमान का सौभाग यह है परन्तु है भत्वत्सल क्या हनुमान यह क्या अवश्य ग्रहन कर सको ही पुत्र मैं स्वयम तुम्हारा मार्क दर्शन करूंगा तो फिर तुम्हारे लिए क्या संभव है पुत्र सर्वप्रथम मैं तुम्हें ध्यान योग की शिक्षा दूंगा उससे तुम्हारे चित में शान्ती और एक आगरता स्थापित होगी तुम्हें स्थिर्ता प्राप्थ होगी पुत्र स्थिर्ता? ध्यान योग द्वारा प्राप्थ स्थिर्ता योग सिद्धी का अधार है, स्थिर्चित होकर ही कोई योग की अन्य विधाओं का ज्ञान प्राप्ट कर सकता है परणतु भोले बाबा, हनुमान समझा नहीं ये स्थिर्टा क्या है और उसकी क्या अवशक्ता है स्थिर्टा से गामभीर्य का विस्तार होता है पुत्र, आओ, मैं तुम्हें समझाता हूँ कहो पुत्र, इस सरोवर में तुम्हें क्या दिख रहा है? बोले बाबा, हमारी प्रती चाया इस शांद, निश्चल जल के समान, स्थिर्टा वो मनुदशा है पुत्र, जिससे व्यक्ती, समस्त भ्रांतियों से, मुक्त होकर, ना केवल, स्पष्ट रूप से, जगत का सत्य अवलोकन करने में समर्थ होता है, परन्तु, अपने अंतर से भी, परीचित हो जाता है ये लो पुत्र, इस कंकर को जल में गिरा दो देखो, क्या भी तुम्हें अपनी प्रती छाया दिखाई दे रही है, पुत्र? नहीं बोले बाबा, जल तो वही है, फिर प्रती छाया क्यों नहीं दिखाई दे रही है हनुमान? वो इसलिए बोले बाबा, हनुमान ने अभी इस जल में कंकर डालकर इसके स्थिरता को भंग कर दिया है, इसमें जल तरंगे उत्पन होने लगी है तुम्हारी वर्तमान मान से कवस्था, कुछ ऐसी ही है न, पुत्र? अनेक वांचित विचारों की उधल पुधल से ब्रह्मित है तुम्हारी बुद्धी जी ध्यान योग से बुद्धी शान्त होगी और विचारों की अस्पश्टता दूर होगी तुम्हारा चित स्थिर होगा जिससे तुम उचित निर्णे ले पाओगे पूने कागरता और अनुशासन से अपने उदेश्य प्राप्ती में कारे रत्र होगे अर्थात कारे पूर्ती की उचित प्रक्रिया का पालन करोगे और अपनी आंतरिक शक्ती के अनुरूप सफलता प्राप्त करोगे परन्तु प्रभू हनुमान वानर बालक है और वानर स्वभाव से ही चंचल होते हैं वो एक स्थान पर या एक विचार पर अधिक समय तक स्थिर नहीं रह सकते तो हनुमान ऐसे में कैसे स्थिर्था प्राप्त करेगा यदि वानर होकर भी तुम इस ज्ञान को सिद्ध कर सके तो संभवता तुम संसार के अन्य प्राणियों के लिए भी एक उधारन बन जाओगे हनुमान आओ पुत्रों तुम्हारी ध्यान योकी शिक्षा आरभ करते हैं जो आग्या बोले बापा ध्यान योक का ध्यान प्राप्त करने के लिए सर्वप्रथम ध्यान मुद्रा में बैठना आवश्यक है अर्थात अपने दोनों हातों को अपने घुटनों पर इस प्रकार रखो जिससे हतेली उपर की ओ रहे अंगुठे और तरजनी के अवचोर को छुओ जिससे वृत का अकार बन जाए अन्यतीनों उंगलियों एक दूसरे से सटी रहे परंतु उनका मुख बाहर की ओर होना चाहिए यह मुद्रा तुम्हारी भारीदे और अंतरात्मा के संयुक्त होने का प्रतीक है अब उचित मुद्रा प्राप्त करने के पश्चात तुम्हें ओम शब्द का जाब करना है ओम्हें ओम्हें क्या है बोले बाबा इस एक शब्द में ब्रह्मांड का साहाद निहित है पुत्र स्रिष्टी की उत्पत्ती के समय श्रवन होने वाली ये प्रधम द्वनी है पुत्र प्रधम द्वनी हाँ पुत्र सर्व प्रधम संपून ब्रह्मांड में यही एक शब्द गुन्जाय मान था ओ ओ और ओम के आहनत नात से ही शक्ति का दूसरा स्वरूप प्रस्तुत हुआ डिव्य प्रकाश पंदोप्रांत इसी विशाल प्रकाश पुंज रूपी शक्ति एवं ओम की ध्वनी से धीरे धीरे संपून सुरिष्टी का जन्म हुआ अण में ही नहीं संसार के प्रतेग्वनी में ओम की ध्वनी व्याप्त है डो अंतरिक्ष नक्षत्रों इत्यादी की रचना हुई और प्रित्ती की उत्पत्ती हुई जिसके पश्चाथ उस पर चर अचर जीवन का जन्म हुआ ओम की अपार महिमाय पुत्र समस्त सृष्टी एवं जीवन की जन्दाइनी है उम की ध्वनी इसलिए वे सम्पून ब्रह्माद में सदयर गूज़ति रहती है अंध्र ब्रह्माद में ही नहीं संसार के प्रतेग्वनी में ओम की ध्वनी व्याप्त है अत्भुत्ब मेढ works गिरका प्रत्वी से टकराने वाली बूह起ों को धाने परतों में ओम की ध्वनी प्रसारित होती है ओम कि प्रबु हनुमान को भी ओम की ध्वनी का आभास हो रहा है शीग्र ही तुम उसके अभ्यस्त हो जाओगे पुत्र और तब तुम्हें ग्याद होगा ओम की ध्वनी का उच्छारण हमारे तन मन और आत्मा को पावन कर देता है जीव को जीवात्मा से जोड़ने का माध्यम बनती है ओम की ध्वनी प्रबु फिर तो मैं शीग्र है इसका उच्छारण प्रारंब कर देता हूं कर दो अब क्याद देता हूं बड़ कोा याल अपने नेत्र खोले बिना मुझे बताओ पुत्र हनुमान तुम्हें अपने समीब क्या अनुभव हो रहा है बोले बाबा हनुमान को बढ़ते ताप का आभास हो रहा है और एक तितली हनुमान के मस्तक के समीब घूम रही है वो उसकी नासिका पर बैठना चाहती है और एक गिलहैरी मेरा ध्यान भंक करने का प्रैतन कर रही है और हाँ बाईयू का प्रवह और पत्तों की सरसराहट इतना सब अनुभव हो रहा है हनुमान को अपने नेत्र खोलो पुद्र देखो ना पुद्र ना ही कोई गिलहैरी है और ना ही तितली यदि तुम एक आगरता से ध्यान करोगे तो सूर्य का ताप पत्तों की सरसराहट का सिर्थ तुमारे लिए मिटे जाएगा अपनी रीड को सीधा कर पना प्रयास करो पुद्र अपने नेत्र को बंद कर अपने स्वासपन नियंदरन प्राप्त करो पुद्र अपने मस्तक पर स्थित अपने नेत्रों के मध्या के स्थान पर अपना ध्यान के इंदरित करो पुद्र तब तुमारे समक्ष द्वल जोति उत्पन होगी ओम के उचारण के साथ उस जोती पर अपना ध्यान केंद्रित करने का प्रत्न कर आंतरिक स्थिरता प्राप्त करने की चेश्टा करो पुत्र रात प्रभात आवें और जावें हनुमत बर्बस ध्यान लगावें ओम निरंतर जपत हनुमनता पावें है तू चेत स्थिरता शिव शंभो जब शिवांश संगी किस्विध हो वे विफल बच रंगी रामकाजपूरन के प्रयोजन जब तब सवकरी के सरिनन्दन ये गाथा माहबली हनुमत की रुचिकल लीला राम बगत की जै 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 रगुनंदन्य राम जै जै माहबली हनुमान प्रतीत होता है हनुमान को ज्ञान पददी का ज्ञान हो रहा है परन्तु मुझे अभी भी संदे है कि हनुमान का चंचल चित कोन स्थिरता राप्त कर सकेगा इस बात का निर्णे तो समय आने पर बता हुझा एकटेव राजिन अब दिखपाल को द्वारा हनुमान की परीक्षा का समय आ गया है जल का प्रयोग सर्वाधिक सहजिता से किसी का ध्यान भंग कर सकता है प्रणाम प्रभू हनुमान मेरी काम ना है पुत्र मेरी असफलता तुम्हारी सफलता पर्मानित करे पुत्र वरोदेव सफलता और सफलता का निधारण मत कीजिये आप मात्र अपने करतवे का निर्वाह कीजिये प्रणाइ पुत्र अप्रणाओ झाल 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 मेरे प्रयासों को विफल कर हनुमान मेरी परिक्षा में उत्तीर रहा प्रणा महादेव आपका कल्यान हो वायुदेव मुझे ग्यात है आप हनुमान का ध्यान भंग करने में संकोच कर रहे हैं परंतु वायुदेव क्या आपकी इच्छा नहीं है क्या आपका पुत्र सर्व श्रेष्ठ प्रमानित हो और श्रेष्ठ वही सिद्ध होता है जो कठें परिक्षा में सफल हो अपने पुत्र के प्रती अपने स्नेहे के कारण आप अपनी शक्ति को छीन मत करेगा वायुदेव अपनी पूर्ण शक्ति का प्रयों कीजिये हनुमान पर और लुटक्ति का अवायुदेव अपने पुमानित है कर दोस्ति का तबर्यों के तुमानित की तुमानित है गुझा कार ले वे उे नहें कि एट हैं, कि एट हैं टुझा कार हैं थे एट हैं वग हैं प्ती के एट हैं यह प्ती है वोग मैं एंव हैं समस्त शक्तियों से वंचित हनुमान के लिए बायुदेव के इस रुप से पार पाना अत्यंत कठी रोगा समभव है कि वो बायुदेव का सामना ना कर पाए झाल शॉब लायुभE रणा माथ प्रणा माथ एक आग्रता ही सफलता और इश्वर की प्राप्ति का साधन है मैं चिंतित हूँ चंद्रदेव की शीतल प्रवा से यदि हनुमान के शरीर का रक्त प्रवा स्थिर हो गया तो उसका ध्यान भंग हो सकता है प्रवा स्थिर हो सकता है मैं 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 है है प्रेजर प्रेजर रहे प्रेजर रहे नहें... झाल झाल जल थल देव वरुण कर डारी वायु देव का वेग भी भारी रजनिपत ने हिम परसाई अगनी देव ने अनल जलाई किन्तु अडिग हनुमत संकल्पी तीर्ग परीक्षाएं भाही अल्पी शिव हनुमत शक्ती से परिचित आज भया पर जग भी विस्मित ये गाधा भाह बली हनुमत की रुचकर लीला राम भगत की जै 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 रगुनन दल्यराम तै जै जै माह बली हनुमत प्रणाम महदेव अनुमान तुम अन्या सभी देवताओं की परिक्षाने तो तिर्ण हो गए आशा करना तुम्हारे ध्यान को खंडित करने के मेरे प्रयास को भी तुम असफल कर ही दोगे कर दो एकात। अु ला अु यु घुल जुए भूपनाती आता है थायों, जुए भूए प्रीकर दोना हुए. धन्य हो हनुमान हम देवताओं के किसी भी प्रयास से तुम्हारा ध्यान भंग नहीं हुआ पुत्र ध्यान योग में तुमने महारत प्राप्ध कर ली है प्रणाम महादेव कल्यान हो देवराज पुम्हारा भाप हो प्राप्धagers प्र ली कर्यान हुआ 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 है वन्यजीव हनुमान से सहज होकर उसके समी पागए है परन्तु महादेवी ये कैसे संभव है देवराजेंद्र हनुमान इस्थरता के ऐसे उच्चे स्थान पर पहुच गया है जिसके प्रभाव से वन्यजीवों में सोहार दुद्पन होता है जो मात्र कैलाश में ही देखने को मिलता है परन्तु हनुमान ने अपनी साथना से उसका सरजन यहीं कर लिया है धन्य है पुत्र हनुमान लिठ का पीश जब ध्यान लगावें जल थल अंबर सब थम जावें जय मारुति जय के सरिनन्दन कोटि कोटि वन्दन अभिनन्दन प्रभु अब कितनी परिक्षा लेंगे हनुमान की पत्र हनुमान पत्र हनुमान पोतरखनोमान. पोतरखनोमान. पुना स्थिरता प्राप्त कर तुम ध्यान योग में दक्ष हुए क्या तुम्हें अपने अंतर में स्थिरता और शान्ति का भास हो रहा है पुत्र हाँ भोले बाबा अवश्य हो रहा है परन्तु जो शान्ति स्पर्श जो मुझे आपके रिदय से लगकर हुई थी उसकी तुल्ना में ये कुछ भी नहीं है परन्तु पुत्र जिसकी प्राप्ती तुम्हें हुई वो परमशान्ति और एक आग्रता अनुपम है इनकी सहायता से तुम योग की अन्य विधाओं में भी सक्षम हो जाओगे ये तो आपकी कृपा है बोले बाबा आपके मार्व दर्शिन से ही हनुमान जैसा चंचलवानर बालक अपने ध्यान को केंद्रित कर पाया पुत्र हनुमान असाधरन शिश्य हो तुम इतनी शीकरी इतना कुछ सीख गए ध्यान योग में निपुण होकर आप तुम हट योग की शिक्षम प्राप्त करने के लिए योग्य हो गए हो पुत्र शरीर की गतीविधी और संतुलन दोनों ही व्यक्ति की कारे करने की श्रमता के लिए अति आवश्यक है इन दोनों का अभ्यासी हठियोग है जो शरीर बुद्धी और आत्मा में समन्वे स्थापित करता है जिससे जीवन में उचित निर्णे लेकर सफलता प्राप्त करना सरल हो जाता है बोले बाबा इसका अर्थ हठियोग से हनुमान को अपने शरीर पर नियंतरन प्राप्त होगा हाँ पुत्र आजीवन अच्छे शारीरिक स्वास्थ का साधन है हठियोग इसके नित्य अभ्यास से शरीर का प्रतेक सुष्म तत्व पोशित होकर शरीर में स्फूर्दी, बल और तेज उत्पन करता है स्वस्थे मन तो ध्यान योग से प्राप्त कर ही लिया है तुमने अब स्वस्थतन के लिए हठियोग सीर्खो हनुमान हठियोग शिक्षा के लिए प्रस्तो थुम्भोले बाबा अतियुत्तम तो ये शिक्षा हठियोग के सर्वशेष्ट आसन सूर्य नमस्कार से प्रारंभ करते हैं इस आसन के निरंतर अभ्यास से आजीवन तुम्हारा शरीर स्वास्थ से परिपूर्ण रहेगा सूर्य नमस्कार के बारहा आसनों में प्रथम आसन प्रणाम आसन से सूर्य नमस्कार आरंभ होता है अपने दोनों पैरों पर शरीर के भाग को विभाज़त कर अपने शरीर को संतुलित करो आओ सूर्य नमस्कार आरंभ करे झाल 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 जाल माता सरस्वती प्रणाम माता कल्यान हो माता हनुमान के तो भाग्ये के द्वार ही खुल गए पहले भोले बाबा ने क्रिपा की और आप आपने अपने दर्शन दिये पुत्र हनुमान मात्र मेरे दर्शन ही नहीं मुझसे शिक्षन भी प्राप्थ होने वाला है तुम्हे ज्यान योग में निपूर्ण बनाने आई हूं मैं तुम्हे माता आप तो ज्यान एवं विद्या की देवी है आपसे ज्यान प्राप्थ करके हनुमान का जीवन तो धन्य हो जाएगा हनुमान ज्यान योग के बिना हट योगी एवं ध्यान योगी अपूर्ण है ज्यान योग को प्राप्त करके ही हट योगी एवं ध्यान योगी संसार के कल्यान के लिए अपने योग का समुचित प्रयोग कर पाते हैं ज्ञान योग की त्वारा ही तुम्हें इश्वर की विशालता एवं महानता का आभास होगा जिससे तुम्हारी आस्था एवं भक्ति में भी फ्रिद्धी होगी अर्थात ज्ञान योग एवं भक्ति योग दोनों एक साथी प्राप्त होंगे हनुमान को हाँ हनुमान ज्ञान योग में भक्ति योग भी समाहित है स्वर्ण को ना पहचानने वाले मनुश्य के लिए स्वर्ण मात्र एक धातु का टुकड़ा है किन्तु जो स्वर्ण को पहचानता है वही स्वर्ण का मूल्य समझता है इसी प्रकार इश्वर की महानता का ज्ञान होने पर इश्वर की भक्ती में स्वतही व्रिद्धी होती है हनुमान, कुछ पूछना चाते हो? हाँ माता, इश्वर कौन है? भगवान शिप जी या भगवान मिश्नु जी? सत्य तो ये है कि दोनों ही एक है दोनों ही समान है ज्ञानवान ही भगवान के इस गुड रहस्य को पहचान पाते हैं हनुमान शिवजी की श्रिजन शक्ती जब नारी रूप में होती है तो देवी आधी शक्ती कहलाती है जो देवी पार्वती की रूप में उनके साथ रहती है शिवजी की पालक शक्ति जब पुरुष रूप में होती है तो उन्हें विश्णु देव के रूप में ये संसार जानता है भगवान विश्णु का कार्य है संसार का पालन करना संसार का पालन करना? वो कैसे माता? अनुमान, जिस प्रकार माता अपने पुत्र का पालन करती है, समस्ध संकटों से अपने पुत्र की रक्षा करती है, उसी प्रकार संसार में जब जब पाप और अधर्म बढ़ता है, तब तब भगवान विश्णू धर्म एवं संतों की रक्षा के लिए अफतार लेते हैं, और पाप का अंत करके पुनहां धर्म की स्थापना करते हैं। हनुमान सत्य तो ये है कि मैं तुम्हें भगवान विश्णु के अफ्तारों के बारे में बताने आई हूं। जिससे भगवान की विशालता एवं उनकी महानता से तुम्हारा परिचाय होगा। भगवान विश्णु जी के सारे अफ्तारों के बारे में बहुत ही आनदाएगा। भगवान विश्णु का प्रधम अफ्तार था। प्रभुश्री मत से अफ्तार लिया था। कुछ परिक्षा साध्मा एवा उचित ग्यान ही सौफाकिकी गुंजी है पूर्व कल्प के अंत में जब कल्योग समाप्थ होने को था उस समय हुआ था भगवान विश्णु का मत्से अफ्तार विश्णु देव के मत्से अफ्तार की साहता से ही श्रिष्टी की पुनहर रचना हुई थी माता ये कल्प क्या होता है हनुमान तुम्हें ज्यात है युग कितने होते हैं हान मेरी माने मुझे पताया था चार योग होते हैं प्रत्थम योग सत्त्य योग द्वितियय योग त्रेता यूग, त्रेतिय यूग द्वापर यूग और चतुर्थ यूग कल यूग अनुमान, तुम्हारी माने तुम्हें उत्तम शिक्षा दी है अब सुनो, ये चार यूग मिलकर एक चतुर यूग होते हैं और एक शहस्त्र चतुर यूग मिलकर कल्प कहलाते हैं और कल्प के अंत में महा प्रलय होती है जिसमें सारा संसार समस्त चराचर प्राणी सब नश्ठ हो जाते हैं सब का अंत हो जाता है सब का अंत ये प्रलय क्यों होती है माता? इसका होना आवश्यक है हनुमान, जिस प्रकार संसार के समस्त प्राणी की एक आयू निर्धारित होती है, उसी प्रकार एक कल्प की भी आयू सीवा होती है, अतहा कल्प के अंत में प्रलय होना निश्चित है प्रलय का एक कारण ये भी है कि कल्यूग में पापाचार, ब्रष्टाचार बहुत अधिक होता है, और कल्प के अंतिम कल्यूग के समाप्थ होते होते, पापकर्म इतने अधिक बढ़ जाते हैं कि प्रिथ्वी देवी उन पापों के बोज को सहन नहीं कर पाती, उनके करुन क करंधन से इश्वर द्रवित हो उड़ते हैं, और परिणाम स्वरु वे महाप्रलय की रचना करके सब का अंत कर देते हैं, ये महाप्रलय महाविनाशकारी होती है हनुमार, अच्छा, अजद, बोघकते हैं, इसक्षणों की ठाइब एक बावपरलय नहीं की एक उस समय की महाप्रलाय भी महाभयांकर हुई होगी सब कुछ नश्ठ होनेकार्थ है सबकी मृत्यू सबकी मृत्यू नहीं हनुमान कल्युक के पाप मैं अंधिकार में भी धर्म और आस्था की जोती जगाय रखने वाले कुछ भक्त हृदय मनुश्य भी होते हैं ऐसे कुछ स्त्रीपुर्षों कुछ जीव जन्तूओं एवं वनस्पतियों आधि को स्वेम ईश्वर ने अपनी लीलाओं के द्वारा विनाशकारी प्रलै से बचाया था यही तो मैं भी सोच रहा था माता कि भक्तों की रक्षा ईश्वर ने अवश्य ही की होगी अहनुमान महा प्रलै से भक्तों के प्राण बचाने के लिए ही भग्वान श्री विष्णु देव ने ही मत से अवतार लिया था कलियोग के अंत का समय आ गया है किन्तु प्रभु के श्री मुक पर विचलित होने के कोई संकेत नहीं दिखाई दे रहे है स्वामी जगत का अंत होने को है चक को अपने प्रथम अवतार के धर्शन दीजिये प्रभु प्रले की विनाश लीला का आरंभ हो गया है आश्चर है मुझे आपके भक्तों एवंग जीब जन्तु आदी की चिंता हो रही है प्रभु किन्तु आप निश्चंत एवंग प्रसंचित दिखाई दे रहे हैं आपकी भी लीला का समय हो गया है प्रभु कि अपकी अपकी प्रभु प्रभु कि अपकी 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 म으्होग श्रभु कि अपकी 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 आपकी वहो प्रभ जोर जाए कि यहरो वहो अबभा कि अपकी कि 보여 nggak ओम तत्पुरुशाय विधमहे महामीनायाधी मही तनो विष्णु प्रचोधयात ओम नमो भगवते महामच्याय नमह किन्तु माता अश छोटे से मत्से ने सारे भक्तों को महा प्रले महा विनाश से कैसे बचा लिया शीगर बताईया माता वा नरूना चंचल वुधियू आप मेरी चंचलता पर ही हस ही है ना क्या करूं माता शीग रही हो तावला हो जाता हूं पुनह असने लगी आप माता हनुमान तुम्हारे भोले भाले मुख्णे और नटकट भाव भंगी मा से हसी आ गई थी हनुमान चोटे से मुढ़ी में भी सारा संसार समा सकता है समरन रहे हनुमान संसार में छोटा बड़ा कुछ नहीं होता जो आज बड़ा दिखाई दे रहा है वो कल छोटा हो जाता है और जो आज छोटा है वो कल बड़ा भी हो जाता है मुझे तो कुछ समझ में ही नहीं आ रहा है माता हनुमान जब कथा पूर्ण होगी तब तुम्हें मेरे कतन का अर्थ समझ में आएगा अभी नहीं तो शीगर बताई ना माता प्रभू विष्णुजी की मच्चे अवतार की कथा तो ध्यान पूर्वक सुनो जिन भक्तों को प्रभू बचाने वाले थे उनमें सर्वश्रेष्ट भक्त थे महातेजस्वी राजा सत्यवरत अतह प्रभू सर्वप्रथम राजा सत्यवरत के पास पहुचे जो उस समय स्नान से निवरित हो रहे थे ओम हरी नारायन्यमह, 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 ओम हरी ये मत्ज मेरी अंजुली में? मुझे जल में मत्ज छोड़ ये राजन. रभू, आपकी लिला भी अनुखी है. आपकी कृपा हो तो पत्थर भी बोल पड़ते हैं. ये तो एक जीवदारी मत्ज है. आप तो देखी रहें, मैं एक छोटा सा मत्ज्य हूँ. मत्ज, तुम बिल्कुल चिंता ना करूँ. मैं भली भाती तुमारी देखबाल करूँ. और तुम्हें रहने के लिए सुरक्षित और परियाप्त इस्थान दूँगा. धन्यवात राजन. अर्थात माता प्रभू सत्यवरत जी को. प्रभू ने तनिक सावी आभास नहीं होने दिया कि मत्ज्य के रूप में स्वयम प्रभू ही थे. हाँ, हनुमान. भगवान दर्शन देने से पूर्व अपने भक्त की भक्ती की कड़ी परिक्षा लेते हैं. हाँ, फिर राजा सत्यवरत जी की प्रभू ने कैसे परिक्षा ली? राजा सत्यवरत उन मत्स रूपी प्रभू को कमंडल में लेकर महल पहुचे. प्रफ्टिय। हर्योम नारायन हरी यह द्वनी कहां से आरी यह गड़गड की द्वनी तो और तिवरोग यह द्वनी कहां से आरी यह मत्स इतना शिग्र कैसे पड़ा हो गया राजन आपने तो मुझे भली भाती देख भाल करने का वचन दिया था किन्तो इस छोटे से कमंडल में मुझे रख दिया आपने यह बहुत छोटा है मैं मैं असाहज हूं इसमें अच्छा-च्छा तुम चिंता मत करो मैं तुम्हे तुम्हारे योग्य किसी बड़े और सुरक्षित इस्थान पर ले जाता हूं धन्यवाद राजन अब तुम इसमें आराम से रहो यह स्थान तुम्हारे लिए काफी बड़ा, अच्छा और सुरक्षित है यह विशाल पात्र तुम्हारे लिए उप्युक्त रहेगा तुम्हें यहां कोई कटिना ही नहीं हो हरियोम नारायण हरी अब क्या हुआ है राजम, रक्षा कीजिए मत्स, तुम चिंताना करो हम तुम्हारे साथ किसी भी प्रकार की कोई दुरगटना नहीं होने देंगे हम तुम्हें इससे भी बड़े और उप्यूक्त स्थान पर रखेंगे दैरे रखो अर्थाद, पुनह प्रभू की लेला हुई, फिर क्या हुआ माता शीगर बताए ना फिर जैसे ही राजा सत्तिवरत ने कक्ष के बाहर अपना पाऊं रखा अब तुम इसमें रहो और आशा करता हूँ कि तुम यहां सुख पूर्वक रह सकोगे गदाचित ऐसा यह हो, किन्तो आप मुझे एक आखी छोड़कर मज जाए कहीं पुना कुछ हुआ तो मैं क्या करूँगा अरे नहीं-नहीं मत से तुम चिंता मत करो मैं तुम्हें छोड़कर कहीं नहीं जाऊंगा, तुम यहां बिल्कुल सुरक्षित हो परन्तु माता हनमान को एक बात समझ नहीं आ रही है यदि प्रभु को मच्चर रूप में बड़ा होना ही था, तो वो छोटे रूप में क्यूं आए और वो धीरे-धीरे करके बड़े हुए, एक ही बार में बड़े क्यूं नहीं हो जाते बड़ी परिक्षाओं के उपरान्त ही प्रभु के दर्शन होते हैं हनुमान ये राजा सत्यवरत के धैर्य एवं उनकी शेहन शीलिता की परिक्षा थी इसके साथ ही भविश्य की घटना से भी इनका संबंध था अब क्या हो रहा है, पुने बड़ा हो गया ये मत्स हे बगवन, विचित्र है ये मत्स, इसकी देयो में कितनी तिवरता से व्रद्धी हो रही है राजन, क्या सोच रहे हैं, शीग्र कुछ कीजिए, ये पात्र भी मेरे लिए छोटा पड़ा है क्या टुर अजया बड़ा है क्याओा है हो रहा है पाहा है क्या मेरा एक बाक सक्वें नन्ही मीन का मंडल माए आकारा में पढ़ती जाए ताल तलैया सरी समंदर हारे मच्य से सारे पयोधर धर्म परायन धर्म अधेश्ठा हूप नतोरे निरपल निष्ठा लेवे परीछा निर्प की आए मत्स्य वतारा हरी दर्शाए यह क्या विचित्र माया है एक साधारन मत्स के लिए तो क्या इस संसार के किसी भी प्राणी के लिए ऐसा चमतकार करना असंभव है कदाचित मेरे प्रभु की मुझ पर विशेश कृपा हुई है और उन्होंने यह निष्चे किया है कि प्रभू मेरे प्रभू मेरे नारायन हरी मैं जानता हूं कि इस अद्बुत मत्स रूप में आकर आपने अपने इस बख्त पर विशेश कृपा किये प्रभू अब आप मुझे दर्शन देकर मेरा जीवन धन्य कर दीजे प्रभू मुझे दर्शन दीजे महाराज सत्य प्रत वरिष्चों की कठिन तपस्या एवं साथना से भग भगवान को भी अपने वश्में कर लेता है देखिए आज मैं भी आपकी श्रेष्ट भक्ति के बंदन में बंद कर यहां चला आया मेरे तो भाग्ये ही खुल गए हरी नारायन आपकी जय हो आपको मेरा कोटी-कोटी नमन जय हो आपकी प्रभू आपने दर्शन देकर मेरे संपूर्ण जीवन की साध़ पूर्ण कर दी प्रभू मेरे भगवन अब मुझे अपने इस जीवन में कुछ और प्राप्त करने की इच्छा नहीं रही किन्तु महाराज सत्यप्रत आज तो मुझे आपसे कुछ चाहिए प्रभू मेरे पास मेरा तो कुछ भी नहीं है जो कुछ है सबाब की ही कृपा का फल है प्रभू आप आज्या दे प्रभू मैं अपना जीवन भी आपके चर्णों में अर्पित करने के लिए प्रस्तुत हूँ राजन, आपको अपना जीवन अपित नहीं करना है. अपितु, आपको औरों की जीवन रक्षा का कारे करना है. प्रभू, मैं आपके इस कथन का आश्यर नहीं समझा. राजन, इस युक का अन्ध साथ दिनों में होने वाला है. प्रित्वी के अनेख भागों में प्रले आरम हो चुका है शीखरी ये संपून प्रित्वी प्रले जल में समा जाएगी और इस प्रित्वी परस्थित समस्चराचर प्राणी विद्यू को प्राप्त हो जाएगे इस विनाशकारी प्रले में अब तक प्रित्वी का चतुर्थ भाग टूब भी चुका है इसलिए राजन मैंने आपको एक महान दायत्व सौपने का निश्चे किया है कि आप सभी भग श्त्री पुर्षों सभी प्रजाती की वनस्पतियों और विक्षों के बीच समस्त पशुपक्षियों के नर्मादा जोड़े एवं सब्त रिश्यों को उनके परिवार सहित एक विशाल नौका में एकत्रित कर लें ये कारे आपको सीमित समय अब्दी में उन करना है मैं अपनी पूर्ण शमता के साथ आपके सादेश का पालन करूंगा प्रभू किन्तु चिंता ना करे राजन आपकी सहायता के लिए मैं रहूंगा आपके साथ बस आपको इतना समरन रखना होगा कि नौका को जल में उतारने से पूर्व आपको नागराज वासुकी को भी अपने साथ नौका में रखना होगा प्रभू जब मेरे शीर्ष पर आपका वरदहस्त है तो यह कारे तो संपन होगा ही बस अपना आशीश मुझे पर सदा यूँ ही बनाये रखें प्रभू मुझे आप पर पून विश्वास है माराज सत्यवरत जिस प्रकार आपने मेरे इस मजसे रूप जीवन की रक्षा के लिए इतनी तत्परता से प्रत्न किये उसी प्रकार अन्य जीवों की रक्षा करने के लिए भी आप उत्मी ही तत्परता से कारे करेंगे अवश्य प्रभू आपके इस आदेश का पूरे प्राण प्रण से पालन होगा अच्छा अब समझा हनुमान कि भगवान विष्णु जी राजा सत्यव्रद जी की इतनी कड़ी परेक्षा क्यूं ले रहे थे क्यूं वो पहले नन्य मच्चे के रूप में आए फिर धीरे धीरे बड़े होते गए और यो विशाल रूप धारन कर लिया राजा सत्यव्रद जी की सेहन शीलता की सीमा को देखना चाह रहे थे वो कि सब के प्राण बचाने के लिए राजा सत्यव्रद पूर्ण ततपरता से कार्य कर सकते है या नहीं किन्तु मैं अभी भी यह नहीं समझ पा रहा हूं कि भगवान मिश्णू ने मच्चे का रूप ही क्यों धारन किया जब पूर्ण कथा सुनोगे हनुमान तो तुम्हें ये भी समझ आ जाएगा जैसे तुम राजा सत्यव्रद की परिक्षा के बारे में जान गए हो परिक्षा की सफलता नहीं राजा सत्यव्रद को इतना महानुत्तर दायत्वे दिलाया वे भी पूर्ण तत्परता एवं मनो योग से विश्नुदेव के भक्तों, सहरिदय एवं सत्कर्मी स्त्री पुर्षों एवं आन्य जीवधारियों और वनस्पतियों को इकत्रित करने में जुट गए उनके सेवक भी हर दिशा से मनुष्यों, प्राणियों और वनस्पतियों को ला रहे थे प्राणियों की बादेद्ट मुष्यों के विकत्रिंग्ग दूश्यों ता है मुश्यों को नहीं ह vowelably प्राणियों का नहीं À आन्यल मोग से विल एकत्रिक में बादेद्पतिओर आन आन्य पर दोक्तिश का रहे हो से लिपघस्तियू झाल झाल सेवको, हमें पूरी दिवृता के साथ काज़े करना होगा, बिना रुके, क्योंकि प्रलय का जल यहां किसी भी ख्षन पहुंच सकता है, इसलिए बिना क्लान्थ हुए, पूरी शक्ती से काज़े करो, महाराज, अब हम श्रमिको की भातिकारिया मत किजी, हम शिग्रिकारिया पूर्ड कर लेंगे, राजा तो प्रजा का सेवक होता है, प्रजा के जीवन की रक्षा करना ही राजा का प्रथम करताव्य है, जितने हाथ श्रम करेंगे, उत्रा ही कार्य तेजी से पूर्ण हो, जी महाराज, साथियों, वर्षा कितनी भी तिवर गती से हो, हमारी द्रणिच्छा शक्ति को परास्त नहीं कर सकती, क्योंकि हमें प्रले को परास्त करना है, किसे भी मुल्य पर, कितने हैं, जी मुल्य वर्णिच्छा शक्ति कर सकत दूर्ण हो, हमारी तो आटीच्छा शक्ति कर सकता दो कितने हैं, साथियों समय बहुत अल्ब है मित्रों अपनी संपूर में शक्तिया और सामर्थ लगा दो विनाशकारी प्रले का जल हमें डुबाने को उतावला है किन्तु हम भी सब की जीवन के रक्षा के लिए तक पर है हमें संसार के पविश्य के लिए सभी चराचर प्राणियों और वनस्पति को बचाना है एक शन का भी विलंब नहीं होना चाहिए अन्यता अनर्थ की संभावनाय बढ़ जाएगी यह आखरी लकडी शेशे महराज सभी मनुष्य परशु पक्षी वरगेवं बनस्पतियों के वीजादी कत्रित कर लिए गये हैं नागराज वासु की भी शिक्री आते होंगे नौका का कार्य भी लगबग पूर्न हो चुका है येलो लगाओ इसे आओ शिक्र करो जी महराज जो आग्या महराज ये तो पूरूक संधेट है पर लेकी आपके दुआर खोल दो और सब को शिग्रती शिग्र नौका में भेजो जी महाराइज शिग्र करो जी महाराइज चलो चलो शिग्र करो रक्षा करो रक्षा करो जाइए, शिग्र! यह वनस्वत्य और व्रक्षों के भी जादी हैं जाइए, जाइए, शिग्र कीजिए चलो शिग्रे चलो, शिग्र कीजिए इंसक पशों को देख कर कोई भैभीत ना हो इस विनाशकारी प्रलै से सब के प्राण बचाने हैं हमें आप सब लोगों से हमारी यह विंती है कि इस कथिन गड़ी में एक दूसरे की साहिता करें हाँ, हाँ, हाँ फिर वो मनुष्य हो या परशुपक्षी आप सब सहय आत्री है इस नोका में आईए, शिग्र कीजिए जी, महाराज चलो, शिग्र करो शिग्र करो, प्रलै जल निकटा गया है प्रलै जल तो आही गया है, राजन कहिए शेश लोग छूटना जाए आप चिंता मत कीजिए मैं किसी को छूटना नहीं दूगा शिग्र कीजिए, जाए, शिग्र आप, जी, महाराज, शिग्र करो और कोई शेश बचाए ये नागराज वासू की कहा रहे गए महाराज, और प्रतिक्षा मत कीजिए द्वार बंद कराइए हमें नागराज वासू की की प्रतिक्षा करनी ही होगी प्रभू ने उन्हें साथ लाने को कहा था किंतु महाराज, जल यदी नौका में भर गया तो कोई नहीं बच पाएगा आप सब लोग दहरे रखें मुझे पूर्ण विश्वास है नागराज वासू की शिगरी ही आते होंगे प्रभू श्री नारायन का नाम लो और द्वार बंद करो जल्दी अरियोम नारायन देरी अरियोम नारायन देरी आप सब लोग सतर्क रहें डेरी रखें और तनिक भी भाइबीत ना हो प्रभू श्री नारायन हम सब की रक्षा करेंगे निश्चिंद रहें आप लोग ही भागवान ऐसे बिनाशकारी ले रे कही नो कही ना पलट जाए शुप शुप बोलो। प्रभु पर भरोचा रखो वो सब ठेक करदेंगे प्रभु श्री हरी नारायन की प्रभु श्री हरी नारायन की हरियोम नारायन Χρι माता प्रभू की क्रिपा से सब श्री नौका सहित जल में तो उतर गए परन्तों क्या नौका इतनी सुद्रेड बनी थी? जो प्रलाय की भयंकर लहरों की थोपेडों को सेहन कर सके, सब सुरक्षित रह सके जैसे जैसे नौका आगे बढ़ रही थी, प्रलाय कारी लहरे और अधिक भयावा हो रही थी धेरिवान और संकल्पी व्यक्ति को ही जीवन में बड़ा कारे करने का उत्तरदायत मिलता है माता, प्रभु की क्रिपा से सब नौका सहित जल में तो उतर गए किन्तु क्या नौका इतनी सुद्रीड बनी थी जो प्रलाय के भयंकर लहरों की थोपेडों को सेहन कर सके, सब सुरक्षित रह सके जैसे जैसे नौका आगे बढ़ रही थी, प्रलेकारी लहरे और अधिक भयावा हो रही थी ना जाने क्या होने वाला है, वर्षा भयानक रूप ले रही है जेलस्तर बढ़ता ही जा रहा है हाँ, ऐसा प्रतीत हो रहा है कि मानो संपूर्ण प्रत्वी जलमग न हो जाएगी चराचर प्राणियों से भरी हुई विशाल नौका, समुद्र की भयावा हिलोहरों से डगमगा रही थी सभी भयवीत है, किन्तु राजा सत्यवरत को अपने प्रभू विश्नुदेव जी के वचन पर पूर्ण विश्वास था कि वो सबको बचाने अवश्या आएंगे राजन, इन भयावाई लहरों को देखकर भयवीत हो रहे हैं, किन्तु आपके मुख पर चिन्ता के कोई चिन दिखाई नहीं देते रिश्वर, जिन्हें अपने प्रभू पर विश्वास होता है, उन्हें चिन्ता करने की क्या अवश्या था? उनकी चिन्ता तो स्वयम नारायन हरी करते हैं, आप सब लोग निष्टिन्त रहें, देरे रखें, रगू हमें बचाने अवश्या हैं, हरी ओम नारायन हरी महाराज, इस परलाय से पार पाना संभा हो है, पार होगी हमारी नोका मित्र, मुझे पूर्ण विश्वास है कि प्रभू, हमें इस संकट से बचाने अवश्या आएंगे आप सब ब्यर्थ चिंतितना हो, निष्चिंत रहें, प्रभू अमारी रक्षा आवश्य करेंगे, सब मिलकर प्रातना कीजे प्रभू से, हरी ओम नारायन हरी हरी ओम नारायन हरी, हरी ओम नारायन हरी, हरी ओम नारायन हरी, हरी ओम नारायन हरी कर दो कर दो कर दो दो हमें विश्वासता कि आप हम भक्तों की रक्षा के लिए अवश्याएंगे प्रभू महराज सत्यवरत आपने उत्तम कार्य किया है मैं आपके प्रयतनों से प्रसंन हूं प्रभु श्री नारायन हरीकी जै प्रभु श्री नारायन हरीकी जै प्रभु श्री नारायन हरीकी जै नागराज वासुकी मुझे इस कार्य में आपकी सहायता की आवशकता है मैं आप गाशे समझ गया प्रभू इस महानकार्ण में सहायक होकर मेरा जीवन धन्य हो जाएगा प्रश्ची स्रीजन के काज हेतारत सत्य व्रत करते पुरुशारत आये हरी करन को सहाया नाग राज संग करी उपाया बांध के वास की जल याना खीच मच्य रूपी भगवाना लेचले जंबू दीपोरा भोत पराजित पर लय खोरा अच्छा अब मैं समझा मच्य जल में भली भांती विचरन कर सकता है इसलिए प्रभुष्टी विष्णु जी ने मच्य का रूप धारन किया परन्तु वो सब की रक्षा कर उन्हें ले कहां जा रहे थे माता समस्त श्रेष्ट भक्त रिशी मूनी एवं पशु पक्षी अब प्रभु के सनरक्षन में थे प्रले शांत होने तक प्रभु नोका की रक्षा करते हुए उसे संभाले रहे और प्रले रुखने के पस्चा जब जल स्थर रुखा तो परवत राज हिमालय की चोटिया त्रिश्टी गोचर होने लगी जू प्रले के भयानक थपेडु में भी अपने स्थान पर अडिक खड़ा हुआ था तब प्रभु नोका लेकर हिमालय परवत की और बढ़ चले वो देखो परवत अंतरता हमारे प्रभु ने अमें प्रित्वी के एक बाग तक पहुंचा ही दिया यह तो जम्बु दॉइप प्रतीत हो रहा है हां प्रभु हमें पुन्य भुमी जम्बु दॉइप लेकर आए हैं रभु स्री हरी नारायन की संबूल प्रभु नारायन sty संबूल आपकी जय हो प्रभू हमारी नईयां पार करने के लिए आपको कोटी कोटी नमन कोटी कोटी नमन प्रभू कोटी कोटी नमन प्रभू कोटी कोटी नमन प्रभू आज आपने शिद्ध कर दिया प्रभू कि प्रभु अपने बक्तों का साथ संकट में कभी नहीं छोड़ते प्रभु श्री अरी नारायन की जै माता प्रभु विश्णु जी का सहायक बनना ऐसे असीम सुख की कलपना से हनुमान का रोम रोम आनन्दित हो उठा इतने महानकारे करने का सौभाग्य पाकर महाराज सत्यवरत को तो परमानन्द प्राप्थ हुआ होगा अवश्य पुत्र पर तुम अपने हृदय क्यों छोटा करते हो संभव है प्रभु श्री विश्णु जी की क्रिपा से उनके किसी अत्यन्त महत्वपूर्ण कारे में उनका सहायक बनने का अवसर प्राप्थ हो इतना सुक्कर विचार हनुमान करेगा प्रभु श्री विश्णु जी की सेवा प्रभु विश्णु जी की क्या साहता करेगा पुत्र हनुमान तुमारा ये भूला रूप अत्यन्त मनोहर है सुनो पुत्र प्रभु विश्णु जी की भक्ति तो अक्षम को भी शक्षम बना देती है निर्मल हिर्दय से उनकी भक्ति करने वालों को वो अवश्य उद्धार करते हैं हाँ माता प्रभू विश्णु जी के मज्से अवतार के दिव्य प्रसंग से हनुमान को एक परम ज्यान प्राप्त हुआ है प्रभू विश्णु जी प्रलै काल में भी अवतार लेकर उनकी रक्षा के लिए आते हैं जो धर्म का पालन करते हैं और श्रता भाव से प्रभु की भक्ती करते हैं भले ही इसके लिए उन्हें अपने ही नियम के विरुद क्यों ना जाना पड़े सत्य है पुत्र परन्तु जो अधर्म पत पर चलते हैं या धर्म का तिरस्कार करते हैं उनको प्रभु विष्णुजी का संडक्षन नहीं मिलता अपितु अपने दुश कर्मों से प्रभु की कोग को जागरुत कर ऐसे पापी जीव स्वैम अपने काल को आमंत्रित करते हैं धर्म की अवेलना तो स्वैम प्रभु नारायन की अवेलना है माता इतना दुसाहस कौन कर सकता है बताईए ना माता दंब का अंधकार जिनके विवेक की जोती हर लेता है वही ऐसे कर्म करते हैं पुत्र प्रलैकाल में महाविनाश के भहंकर अंधकार से अनेको अधर्मी असुरों का जन्म हुआ उनमें से सबसे भयानक दुष्ट असुर ने उनका नेत्रित्व सम्हाला उनका नाम क्या था माता शीगर बताईए उसका नाम था भैग्रीव अन्दकार का करूँगा विस्तार होगी असुरों की जैजैकार प्रलै उप्रांथ हम असुरों के अधीन होगा ये समस्त संसार और मैं बनूगा असुर सम्राच तीनों लोकों में गुज़ेगा मेरा है क्रीव का नाथ क्या थे ये मैं कैसे संभब करूँगा मेरे मस्तिस्क के अंदकार में जनित हुआ एक कुविचार वेदों का हरण करूँगा मैं सुम ब्रह्मा से जिससे वो स्रिष्टी की रचना में असमर्थ हो जाएंगी फिर स्वाइम अपने हनुसार निर्मित करूँगा नया संसार जिसका होगा नया विधान तीनों लोकों में होगा मास्रा मस्रों का निवास माता क्या सत्य में हैंग्रीव ऐसा करने वाला था और क्या वेद इतने महत्वपून और महिमा मही है उनकी शक्ति से कोई अपने आनुरूप जगत की रचना भी कर सकता है था पुत्र वे तो स्वैम इश्वर की दिव्यवानी का रूप है उनमें संसार का समस्त्य आध्यात्मिक एवं सांसारिक ज्ञान संचित है है ग्रीव को ज्याद था वेदों की अनुपस्थिती में स्वामी ब्रह्मधेव के लिए पुना स्रिष्टी की रचना करना असंभव था परन्तु माता ब्रह्मा जी के हातों से वेदों का हरन करना कैसे संभव हो सकता है अपने इस कुटिल प्रयोजन को पूर्ण करने इतनी शांती से भैक्रीव ब्रह्म लोग पहुचा कि किसी को उसके आगमन का आभाज भी नहीं हुआ उस समय श्रिष्टी के रचाईता मेरी स्वामी ब्रह्म देव योग निद्रा में लीन थे कि कि यजए ब्रह्म लोग ब्रह्म लोग पहुचा ये? हम ये? विश्तार अन्दकार का करूँगा विश्तार प्रण किया था मैंने अपने हातों से बेधर कर ले जाओंगा देखिए ब्रह्मा जी अपने प्रण में सफल हुआ मैं असुन समराठ अगरीब की असुन समराठ है करेंक़। असंबब को भी संबब किया है मैंने स्वेम ब्रह्मा के हाथों से वेदों को चुरा लाया ऐसी अनूटी उपलब्दी का उच्जब अवश्च मनाएगा असुर सवाज परन तु अभी हमें साबदान रहकर प्रलैकाल के हंत तक इन वेदों को सुरक्षित रखना होगा ये तो अभी आरम्भ है हमें पूर सपलता तप राप्त होगी जब मैं असुरों से परिपूर नए संसार का गठन करूँगा इन वेदों के साथ में इस शंक पे छुप जाओंगा तुम सब समस्त दिशाओं से गेर कर इसकी सुरक्षा सुलिश्चित करो दियान रहे कोई विश्चित के समीप ना पहुच पाए अर्थाद है ग्रीव ने वेदों को चुपाकर रखने का पून प्रवंद कर लिया था पुत्र परन्तो ये उसकी मूर्खता थी क्योंकि सर्व व्यापी सर्व ग्याता प्रभु विश्चित का नवारं सुनिश्चित करना भी प्रभु विश्चित के अव्तार की लीवा थाद्व विश्चित का उद्देश था सौब दौन बाक्चाओ यहां से जीवित रहना है तो लोट जाओ यहां से भैबीत कर दिया है हमने उसे लोटा दिया हाहाहाहा यह मत्स यहां तक कैसे पहुँच गया मत्स रूप में तो मवश्य उन दुष्च देवताओं का माया भी छल हो जो नोंने बेदों को प्राप्त करने के लिए रचा है बरंतु व्यर्थ है उनका ये प्रियास है ग्रीब से बेदों को कोई नहीं छीन सकता तुम्हारे जैसे सुख्च माकर के मत्स तो कदाप भी नहीं तो मैं तो मैं अपना मुख खोले बिना ही निगल सकता हूँ हाहाहाहा कितनी भी विशाल क्यों ना हो जाओ मैं और मेरे सहाय कर सुर्थों में जीवित नहीं छोड़ेंगी हाह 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 अग्ग्ग अग्ग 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 प्लeld प्रसीत होता है, तुमारी उद्दंडता का दंड देना ही होगा मुझे. प्रसीत होता है, तुमारी उद्दंडता का देना ही होगा मुझे. प्रसीत होता है, तुमारी उद्दंडता का देना है, तुमारी उद्दंडता का देना ही होगा मुझे. आपकी इस अत्मत लीला रूप में आपकी दर्शन पाकर, मैं धन्य हुआ प्रणाम ब्रह्मदेव जी. फिर प्रभु विश्णुजी ने सभी वेदों को स्वामी को लोटा कर उन्हें यथा स्थान स्थापित किया, और उन्हें पूरा घटना करम विस्तार से बताया. और स्वामी प्रभु की भक्ति में मंत्र मुग्द होकर उनकी स्थूती गाने लगे. सशंख चक्रम सकिरीड कुंडलम सपीत वस्त्रम सरसीरूहेक्षणम सहार वक्षस्थल शोभिकोस्तुभम् नमामि विश्णुम् शिर्साच तुर्भुजम् त्वमेव माता चपिता त्वमेव त्वमेव बंधुष्य सक्खा त्वमेव त्वमेव विध्याद्र विनं त्वमेव त्वमेव सर्व ममदेव देव हनुमान प्रभू विश्णुजी के मत्से अवतार की लीला की प्रसंग से तुमने क्या ग्रहन किया माता हनुमान को ग्यात हुआ कि अधर्म और अनुचित उद्देश्य से प्रेरत बुद्धी में अहंकार का वास होता है जिससे व्यक्ती की मती भ्रष्ट हो चाती है वो प्रहमित होकर अपनी संहारक शक्ती पर अटूट विश्वास कर बैठता है जो उसी का पतन करवाता है असूर है ग्रीव इतना आश्वस्थ था कि वो तो समझ ही नहीं पाया कि जो तरी लोकों के स्वामी है और सर्वत्र व्याप्थ हैं उन सर्वशक्ती मान प्रभू विश्णुजी को चलना उनको परहाजित करना तो असंभव है उसका ब्रह्म ही उसके और उसके सहीयोग्यों के विनाश का कारण बना अवश्य पुत्र इसी लिए तुम अपने संपूर्ण जीवन में सदेव उत्तम विचार और विनित व्यवहार को अपने व्यक्तित्व का आभूशन बना के रखने पनमन जीवन परियंद आपकी सीख के अनुसार ही आच्रन करेगा माता सुनो पुत्र इस प्रसंक के उपरान प्रभू ने कूर्म अवतार धारन किया कूर्म अवतार अद्बुत है प्रभू की लीला पहले मच्च और फिर कुर्म यानि की कच्छप रूप लिया उन्होंने हाँ पुत्र प्रभू विश्णुजी की प्रतेक लीला का एक मात्र उद्देश होता है धर्म की रक्षा और उसका विस्तार मच्च से अवतार लेकर उन्होंने प्रलै काल में अपने अनन्य भक्तो एवं श्रिष्टे की रक्षा की थी सुद्रीड पीठ वाले कुर्म का रूप धारन करने में उनका प्रियोजन था देवताओं की रक्षा ते ताओं की रक्षा माता परन्तु किस से दुष्ट असूरों से पुत्र श्रिष्टी के निर्माण के पश्चार सत्युग में पुनह असूरों के आतंक में व्रिद्धी हो गई युद्ध में निरंतर पराजितकर उन्होंने देवताओं को त्रस्थ कर दिया था परन्तु माता देवताओं की शक्ति तो असूरों से कई अधिक होती है फिर असूर उन पर विजय पाने में कैसे सक्षम हो गए रिशीद दुर्वाशा के श्राप के प्रभाव से समस्त देवगर्ण निविरे हो गए थे पुत्रुप मैं रिशीद दुर्वाशा आपको शाप देता हूं इस धस्टिता के दंड सुरूप आप से हीन हो जाएंगे उस श्राप के प्रभाव से देवताओं के एश्वरे का तरास तो हुआ ही था उनकी शक्ति भी शीन और निम्न हो गई थी क्योंकि श्री ही शक्ति है और शक्ति ही श्री है हनुमान को स्मारं हो रहा है कि रिशी दुर्वासा के श्राप के विश्य में हनुमानने पूर्व में भी सुन रखा है माता संभव है पुत्र परन्तु तुम्हें ये ज्यात नहीं होगा कि उसके पस्चात क्या होगा हां माता अनुमान जानने के लिए उत्सोक है शीगर बताए ना माता फिर क्या हुआ अनेकों बार पराजय का मुख देखने के बाद देवता विवश होकर स्व कर दो कर दो करना है ओम शामक्ताकारम फुजग शयनम पद्मनाभं सुरेशम विष्वाधारम गगनसतिशम मेगवर्ण शुहांगम लक्ष्णी कांतं कमलनयनम योगि भिर्धान गम्यम वन्देशनुम भव्वे हरम सर्वलोगे गनातं तौमेव माता चपिता तौमेव तौमेव बंधुष्च सक्खा तौमेव तौमेव विद्याध्रविणं तौमेव तौमेव सर्व ममदेवदेव जो भी धर्म के मार्क पर चलते हैं, इश्वर सदैव उनका साथ देते हैं